दोस्तों, अगर आप एसबीआई की कोई भी म्यूचुअल फंड में आप एसआईपी किए हो, अगर आपकी जो फंड है वो Regular है, आपके डायरेक्ट फंड नहीं है, अगर आप चाहते हो उसको स्विच करना है आपको Regular से डायरेक्ट के अंदर, और ये इन्वेस्टमेंट ऐप के अंदर से आप कैसे कर सकते हो, एसबीआई की जो डेडिकेटेड एप्लीकेशन है SBI mutual fund invest app, उसके अंदर आप कैसे आपके फंड को Regular से डायरेक्ट में स्विच करोगे, इस वीडियो में हम आगे देखेंगे दो मिनट के अंदर। लेकिन दोस्तों, आपको सबसे पहले पता होना चाहिए, अगर आप नया हो म्यूचुअल फंड या एसआईपी में, आपको पता होना चाहिए कि आपके फंड को क्यों स्विच करोगे। दोस्तों देखिए, अगर आप Regular फंड लिए हो, ये किसी ना किसी ब्रोकर के थ्रू या किसी एजेंट के थ्रू आपको रिकमेंड किया गया होगा कि आप ये फंड में इन्वेस्ट करिए। इन केसेस में दोस्तों आपका जो फंड होगा पक्का Regular फंड होगा, क्योंकि दोस्तों देखिए, आप अगर म्यूचुअल फंड कंपनी से डायरेक्ट बाय करते हो कोई भी फंड या कोई भी एसआईपी में इन्वेस्ट करते हो, जो कि 2013 से पहले नहीं था, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंटेशन ऑफलाइन था। अभी काफ़ी सारे ऑनलाइन कंपनीज आ गए हैं जिस एप्लीकेशन के थ्रू आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड कंपनी से सीधा सीधा खरीदते हो, तो वहाँ पे जो मैनेजमेंट है वो काफ़ी कम आपसे परसेंटेज लेता है, यानी लगभग वन परसेंट लेता है। लेकिन जो Regular फंड होता है दोस्तों, वो अगर कहीं ब्रोकर या एजेंट के थ्रू आपको रिकमेंड किया गया है तो वहाँ पे वो मिडिल मैन के तौर पे काम करते हैं और कंपनी से वो चार्ज करते हैं, जो कि आपकी इन्वेस्टमेंट से उसको काटा जाता है। ये हो सकता है दोस्तों आपको अभी लगे कि ये पॉइंट फाइव परसेंट वन परसेंट आपसे ज़्यादा चार्ज लग रहा है Regular फंड में, लेकिन दोस्तों ये टाइम के साथ बहुत बड़ा अमाउंट बन जाता है और हर दफ़ा आप जब भी इन्वेस्टमेंट करते हो उसमें आपका जितना भी डिडक्ट होता है उतना कम इन्वेस्टमेंट होता है और आगे जाके उतना कम ही रिटर्न मिलेगा आपको। तो जब आपके पास ऑप्शन है डायरेक्ट फंड में स्विच करने का, तो आप बिल्कुल करिए। तो चलिए दोस्तों फटाफट से देखते हैं कैसे आप स्विच करोगे आपकी जो एसबीआई म्यूचुअल फंड है उसको Regular से डायरेक्ट में। तो दोस्तों आप सबसे पहले अपना एसबीआई के इन्वेस्ट ऐप को ओपन कर लीजिए, अपना टी पिन देके, और यहाँ पे आपको फ्रंट पेज में आपका सारा चीज़ दिखा रहा है दोस्तों, आपका एब्सोल्यूट रिटर्न कितना है, आपका एनुअलाइज रिटर्न कितना है। दोस्तों जो रियल रिटर्न होता है एनुअलाइज होता है दोस्तों, ये कम ज़्यादा होता रहता है, तो एब्सोल्यूट देख के घबराना नहीं कि इतना कम मेरे को रिटर्न मिल रहा है, लेकिन एक्चुअली जो रिटर्न होता है आपको एनुअलाइज रिटर्न ही होता है। तो यहाँ पे देखिए मेरा फंड बहुत अच्छा कर रहा है दोस्तों, ये S B I focused equity fund है, डायरेक्ट ग्रोथ के साथ मैं किया हूँ। आ, लेकिन मैं यहाँ पे आपको डेमो वीडियो बता दूंगा कि कैसे आप स्विच करोगे। आप इस पर क्लिक करोगे तो देखिए आपको सारे डिटेल्स आ गया है, यहाँ पे आपको फोलियो नंबर वगैरह सब कुछ यहाँ पे आ गया है। और आप नीचे देखोगे तो दोस्तों invest, redeem, switch, S T P और एस डब्ल्यू पी है। आ, दोस्तों इन्वेस्ट मतलब आप इन्वेस्ट लमसम भी डाल सकते हो, एस I P में और ज़्यादा बढ़ा सकते हो। रिडीम मतलब आपको आ, पता ही है आप इसमें से विड्रॉल करना चाहते हो कुछ अमाउंट, तो यहाँ पे विड्रॉल भी कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे ऑप्शन है दोस्तों स्विच, जिसके बारे में हम आगे बिल्कुल विस्तृत में बात करेंगे, क्योंकि हमारा जो फंड है यहाँ पे Regular से हमें डायरेक्ट में स्विच करना है या आपको फंड चेंज करना है, आपका फंड अच्छा नहीं कर रहा है तो यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो। आगे जो दो ऑप्शन है दोस्तों एस टी पी और एस डब्ल्यू पी। दोस्तों ये बहुत बेहतरीन ऑप्शन है दो एस टी पी और एस डब्ल्यू पी, जिसके बारे में हम वीडियो की एंड में बात करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे हमें स्विच कैसे करना है फंड को। आ, तो स्विच पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका जो फंड की डिटेल्स यहाँ पे आ गया है, आपकी फंड का नाम, आपका फोलियो नंबर, आपको मिनिमम कितना छोड़ना है, यानी कि यहाँ पे मिनिमम अमाउंट आपको 500 छोड़ना ही है आपकी फंड के अंदर, तभी आप स्विच कर पाओगे। और यहाँ पे देखिए दोस्तों मेरा जो जो फंड है वो डायरेक्ट है और यहाँ पे फंड नेम आपको ढूंढना पड़ेगा कि आप किसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो। जो कि दोस्तों आपको आगे जो ऑप्शन मिल रहा है फंड नेम, वहाँ पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको जो स्विच करना है आपकी फंड को, अगर आपकी फंड ऑलरेडी Regular में है, जैसे कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, हम जैसे ही डिटेल पे क्लिक किए, यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है आपका जो एडवाइजर है वो नया है या प्रीवियस एडवाइजर है। ये दोनों दोस्तों Regular को रेफर करता है, यानी आप किसी एडवाइजर के थ्रू यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे आपको डायरेक्ट पे चूज करना है। अगर आपका ऑलरेडी Regular फंड है तो यहाँ पे आप दोस्तों डायरेक्ट को चूज करिए। और नीचे आपको ए आर एन नंबर पूछा जा रहा है। अगर आप न्यू एडवाइज़र सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आपको ए आर एन नंबर पूछा जाएगा। अदरवाइज़ आप डायरेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सीधा ओके कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे आपके फंड को आप डायरेक्ट में स्विच करना चाहते हो तो डायरेक्ट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ओके कर लीजिए। और यहाँ पे बारी आता है दोस्तों आपको फंड चूज़ करने का। आप ऑलरेडी रिसर्च करके आपका फंड चूज़ कर लीजिएगा जब आप इसको कर रहे होंगे। तो यहाँ पे फंड नेम पे क्लिक करने के बाद आप सीधा इक्विटी पे क्लिक कर लीजिए। लेकिन ध्यान रखें दोस्तों, यहाँ पे आपका जो स्विच हो रहा है ये लमसम जैसे ही बात है, आपका जो फंड है आपकी एक फंड से दूसरे फंड में आप लमसम इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। ऐसा नहीं होता कि आपकी जो करंट फंड चल रहा है वो बंद हो जाएगा और इसी में ही इन्वेस्ट होता रहेगा, ऐसा नहीं होगा दोस्तों। अगर आपका करंट फंड को बंद करना है, आपका अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो सबसे पहले आप एसआईपी को कैंसिल करिए। जैसे ही आपका एसआईपी कैंसिल हो जाएगा फिर आपका जो टोटल फंड है वो इस पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। उसके बाद फिर आप इसमें एसआईपी स्टार्ट कर सकते हो। तो ये एक लमसम टाइप का है और यहाँ पे वही फंड दिखाया जाएगा जिस पे आप लमसम इन्वेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे चूज़ कर लीजिए कोई भी एक फंड, जैसे आपको सुविधा है, आप अपने हिसाब से चूज़ करिए, अपनी रिसर्च के हिसाब से चूज़ करिए। देन आप यहाँ पे ऑप्शन पे आप ग्रोथ पे क्लिक करिए। देन दोस्तों ये आपकी जो ट्रांजैक्शन डेट पूछा जा रहा है, अगर आप वर्किंग आवर्स में कर रहे हो उसी दिन ये आपका ट्रांजैक्शन हो जाता है, अदरवाइज आपको एक वर्किंग डे लगेगा जो कि नेक्स्ट डे हो जाएगा आपका, अगर बीच में कोई हॉलीडेज वगैरह होता है। यहाँ पे आप जैसे ही ग्रोथ पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको मिनिमम स्विचिंग अमाउंट बता दिया जाएगा कि आप कम से कम कितना स्विच कर सकते हो। और दोस्तों आपको जैसे मैं पहले बताया कि आप जो फंड यहाँ पे आपको शो किया जाता है उसमें आपका लमसम इन्वेस्ट हो सकता है। जिस फंड में लमसम इन्वेस्ट नहीं हो सकता वो फंड आपको यहाँ पे शो ही नहीं करेगा। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि 5000 मिनिमम आप स्विच कर सकते हो, यानी आपका जो फंड है वो मिनिमम आपका लमसम 5000 से ज़्यादा ही होना चाहिए इन्वेस्टमेंट। तो आपको यहाँ पे आपकी हिसाब से आप जितना आपकी फंड में अवेलेबिलिटी है उस हिसाब से आप यहाँ पे बाय अमाउंट या बाय यूनिट्स यहाँ पे आप स्विच कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं 5000 I wish to switch 5000 यहाँ पे मैंने अमाउंट एंटर कर दिया है। यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन डेट दिखाया जा रहा है, आप यहाँ पे आप सिलेक्ट भी कर सकते हो। अदरवाइज अगर आप वर्किंग आवर के अंदर कर रहे हो तो आपका सेम डे हो जाएगा ट्रांजैक्शन, अदरवाइज आपको नेक्स्ट डे लगेगा या बीच में अगर हॉलीडेज वगैरह होगा तो आपका नेक्स्ट वर्किंग डे पे ही ये एग्जीक्यूट होगा। आप ये सारा चीज़ एंटर करने के बाद एक बार चेक कर लीजिए, फिर आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर लीजिए। नीचे आपकी जो फंड है ये Regular से डायरेक्ट पे स्विच हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ तक था एक छोटा सा INFORMATIVE वीडियो, आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। Please subscribe my channel and click the bell icon for quick updates. मैं ऐसे छोटे छोटे INFORMATIVE वीडियो बना के लाता रहता हूँ। और दोस्तों एस टी पी और एस डब्ल्यू पी के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, और थोड़ा सा लंबा हो जाएगा वीडियो, काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो thanks for watching, love you all.